जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है Aditya Yadav. स्वागत है आप सभी का आज के इस नई वीडियो में। तो दोस्तों, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं कि विदेश में नौकरी करना पड़ गया महंगा, तो हम आपको बता देते हैं कि ये जो खबर आई है इसी के ऊपर हम ये वीडियो लेकर आए हैं। आखिर ये क्या है जो अभी ये सामने आ रहा है, इस समय काफ़ी ज़्यादा चर्चाओं में है कि कंबोडिया में जो है 5000 भारतीय, लगभग 5000 से ज़्यादा भारतीय वहाँ पे फंसे हुए हैं, जिनको क्या है कि नौकरी की लालच दे करके उनके उनको वहाँ पे फंसा दिया गया है। और वहाँ पे वो क्या कर रहे हैं कि उन्हें ना तो खाना दिया जा रहा है, उनसे ओवर टाइम वर्क करवाया जा रहा है, चौबीस चौबीस घंटे में बहुत ही ज़्यादा रेस्ट कम करने को उनको दिया जाता है कि वो रेस्ट करने को ही नहीं मिलता उनको। तो यही सारी चीज़ें हैं और यही जो खबर निकल के सामने आ रही है। तो भैया जो है अब विदेश की नौकरी जो है, जो बहुत सारे लोग होते हैं विदेश की नौकरी के चक्कर में अपना सब कुछ गंवा देते हैं, तो वही हाल अभी हुआ है। जो है इंडिया के जो 5000 लोग हैं उनसे ज़्यादा की लोग बात करते हैं कि ज़्यादा ही होंगे वहाँ पे, 5000 से ज़्यादा। जो रिपोर्ट सामने आ रही है वहाँ पे बताया जा रहा है कि जो इंडिया के 5000 से ज़्यादा लोग जो हैं वो कंबोडिया में फंसे हुए हैं। उन्हें फोर्स किया जाता है कि आप इंडियन के इंडियन जो फेलो इंडियंस हैं उनको आप बेवकूफ़ बनाएं और वहाँ से कॉल करके क्या करते हैं, उनको इंडिया के लोगों को फ़ोन करते हैं और उन्हें तरह तरह के scam करवाते हैं, ऑनलाइन scam जिसके बारे में आप सभी लोग जानते ही हैं। तो यही सारी चीज़ें निकल के आ रही हैं। तो हम आपको इसकी बता देते हैं इसकी पूरी कहानी क्या है। तो इसके बारे में हम आपको बता देते हैं कि जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं कि ये जो है हमारा प्यारा भारत और इसके नीचे जो है ये ग्रीन कलर से आपको कंबोडिया दिखाई दे रहा होगा। तो इस कहानी को समझने से पहले हम आपको एक चीज़ और बता देते हैं कि जैसा कि आप समझ सकते हैं कि जो ऑनलाइन scam होते हैं, ऑनलाइन scam जो जितने भी किए जाते हैं ये आ, किसी भी देश से किए जाते हैं और वहाँ पे जैसा कि हमारे देश में भी ये सारे ऐसे scam बहुत सारे होते रहते हैं। तो इसमें होता यह है कि कोई भी पर्सन क्या करता है कि किसी को कॉल करता है और उसको झूठी झूठी बातों में फुसला करके, उसको डरा करके, उसको धमका करके पैसे ऐंठने की बात करता है। तो इसी तरह क्या हुआ था, मान लेते हैं कोई भी पर्सन मान लेते हैं कि यहाँ भारत में रहता है, मान लेते हैं कि यहाँ पे कोई भी पर्सन भारत में रह रहा है और यहाँ का एक व्यक्ति यहाँ एजेंट आता है और कहता है कि हम आपको अच्छी पगार वाली नौकरी देंगे, आप हमारे साथ कंबोडिया चलिए। तो मान लो कोई भी पर्सन होता है तो वो यहाँ से जा कर के कंबोडिया में शिफ्ट हो जाता है। पर वहाँ पर क्या किया जाता है कि वहाँ के जो scam कराने वाले जो एजेंट हैं वो इन्हें नौकरी तो दे देते हैं, पर इनसे जो है बहुत ही ज़्यादा वर्क लेते हैं और वर्क क्या करवाते हैं, scam करवाते हैं। वो कहते हैं कि आप जो है अपने देश के जो नागरिक हैं उनको कॉल करिए और उनसे क्या है कि पैसे ऐंठिए, यानी पैसा निकालिए उनसे scam करके, उनको जहल बहला करके, फुसला करके और जो है उनको धोखा दे करके और जो बात करें अगर उनको धमकी दे करके। तो कहानी ये होती है कि यहाँ का जो पर्सन होता है तो यहाँ के इंडियन के लोगों को फ़ोन करता है, तो फ़ोन करने के बाद क्या करता है कि बताता है कि आपका जो है इंटरनेशनल से आपका कोई पार्सल आया है जिसमें कुछ गलत तरीके के सामान पाए गए हैं, जिस पे हम कड़ी कार्रवाई करेंगे, अगर आप ऐसा नहीं चाहते हैं तो आपको ये जो पेनाल्टी होगी इसको भरनी होगी। तो यही सारी चीज़ों ले करके, बहुत सारी चीज़ें डरा करके, धमका करके सारे काम कराए जाते हैं। तो ये जो स्कैमर्स होते हैं इनका जो काम ही होता है कि आप अब अब आपको हम बता देते हैं कि अगर इंडिया के अंदर कोई भी व्यक्ति आता है, आपको नौकरी जॉब करने की बात करता है, तो इसका मतलब वो भी कहीं ना कहीं उस scam का शिकार ही हो सकता है, क्योंकि उसके ऊपर दबाव बनाया जाता है कि आप जो है भारत के लोगों को और यहाँ पर लेकर आएँ और यहाँ फिर इनके द्वारा scam करवाया जाता है। तो यही सारी चीज़ें हैं इस खबर में निकल के आ रही हैं। तो अभी जो बताया जा रहा है कि जो हमारी मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर है, उन्होंने जो है वहाँ के एम्बेसी से बात करते हुए जो एक्सटर्नल अफेयर हमारे यहाँ का काम करता है, तो उन्होंने बताया कि पाँच हज़ार से ज़्यादा जो इंडिया के जो लोग हैं वहाँ पे फंसे हुए हैं, उन्हें फोर्स किया जाता है, उन्हें scam के टारगेट दिए जाते हैं कि आपको इंडियन लोगों को इतने इंडियन लोगों को आपको दिन भर में इतना टारगेट दिया जाता है कि आपको इन लोगों को इतना पैसा कम से कम इनसे वसूल करना है। तो अभी तक बात करें लगभग पचास पाँच सौ करोड़ लगभग इन्होंने इंडिया से जो है scam के जरिए पैसे को इन्होंने लूटा है। और उसकी बात बात करें तो अगर पाँच हज़ार इंडियन की जो बात करते हैं तो कंबोडिया के जो पाँच सौ करोड़ से ज़्यादा जो है छः महीने में इन्होंने इतना पैसा जो है भारत के लोगों से ऐंठ लिया है। तो यही सारी चीज़ें हैं कि फ़र्जी चीज़ों के बता करके भारत के लोगों को परेशान करते हैं और यहाँ के भी लोग जो हैं कि उन उनके दहशत में आकर के अपना पैसा जो है ट्रांसफ़र कर देते हैं, उन्हें अपनी जानकारी प्रदान कर देते हैं। वो कहीं आपके अकाउंट नंबर मांगेंगे तो बहुत सारे ऑनलाइन scam, बहुत सारे आपको कॉल भी आते होंगे, आपने देखा ही होगा किस प्रकार से जो सारी चीज़ें सामने आती हैं। तो इसी को लेकर के इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट के अनुसार हम आपको बता देते हैं कि मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर के अकॉर्डिंग जो बताया गया है, उन्होंने वहाँ की एम्बेसी में, कंबोडिया के एम्बेसी में बात की, अपने एम्बेसी से बात की और वहाँ कंबोडिया के लोगों के बारे में वहाँ पे उनको छुड़ाने के बारे में उनसे बात की कि यहाँ के लोगों द्वारा जो है कंबोडिया में इंडियन लोगों को लाया गया और उसके बाद उन्हें जो है इलीगल तरीके से एक्टिविटी कराई जा रही है, उन्हें साइबर क्राइम करवाया जा रहा है। तो इसी को लेकर के बात हुई है। तो वहाँ पे उन्होंने कहा है कि हम लगभग 250 के ऊपर लोगों को हम रेस्क्यू करने वाले हैं और जिनको हम रेस्क्यू कर करके भारत लाने वाले हैं। तो यही सारी चीज़ें निकल के आ रही हैं। तो इस तरह के scam जो है सिर्फ बाहर की ही बात नहीं बल्कि हमारे देश में भी होते रहते हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं कि इस तरह की बहुत सारी खबरें डेली बाई डेली आती रहती हैं। आपको भी अनेक प्रकार के ऐसे कॉल आते होंगे जिसमें आपको बताया जाता होगा कि आपकी लॉटरी लग चुकी है, आप ये अपना ऐसा ऐसा करिए आपको हम ये बता रहे हैं, आप इतना पैसा इस नंबर पर भेज दीजिए, या फिर कहते हैं कि आपका कोई सामान आया है, आप हमें हम ओटीपी बता दीजिए। ये सारी चीज़ें सब सामने आती हैं बातें। तो आप अगर ऐसा कभी भी आपके पास ऐसे फ़ोन आते हैं तो आप प्लीज़ करके उन्हें कोई भी ऐसी जानकारी प्रदान ना करें। तो यही सारी चीज़ें हैं, अगर ऐसा हो जाता है तो आपके पैसे से खा, आपके खाते से पैसे उड़ा लिए जाते हैं। तो देख सकते हैं कितने सारे scam जो हैं होते रहते हैं। तो उसी के अकॉर्डिंग जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि आजकल जो है हमारे देश में भी कितने ज़्यादा जो हैं यहाँ इंडिया के लोग जो हैं कॉल सेंटर के तौर पर के जो है scam करवाते हैं और यहाँ के एजेंट जो हैं, अब भारत की बात अभी तो कंबोडिया की बात है, भारत के लोग अभी हाल ही में खबर आई थी कि भारत के लोगों द्वारा जो है यूनाइटेड स्टेट यानी यूनाइटेड स्टेट यानी अमेरिका के लोगों को है ठगी कर जा रही है। यहाँ के लोग वहाँ के जो हैं वृद्ध नागरिकों को फ़ोन करते हैं और जो थोड़ा कम जानकारी वाले होते हैं उनसे जो है बातें कर करके थोड़ी टूटी फूटी इंग्लिश में, टूटी फूटी इंग्लिश में बात करके उनसे पैसे जो है scam करके निकालने की कोशिश करते हैं। तो बहुत सारा ऐसा डाटा निकल के आया है और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, बहुत सारे यूट्यूबरों ने इसके ऊपर वीडियो बनाया है कि भारतीय लोग जो हैं वो यूएन के लोगों को जो है यूएन लोगों यूएन के लोगों के साथ scam करते हैं और उनसे पैसा पैसा निकालने की कोशिश करते हैं, यानी उनका। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पे कि भारत में कौन-कौन से ऐसे स्टेट हैं जहां पर भी ये सारी चीज़ें, ये सारी एक्टिविटीज़ की जाती हैं। तो अगर सबसे पहले अगर हम बात करें तो झारखंड का एक जामतारा डिस्ट्रिक्ट है, वो सबसे ज़्यादा जिसे साइबर क्राइम का हब माना जाता है। तो और जो भी है दिल्ली में भी है, हरियाणा भी है, गुजरात भी है, आंध्र प्रदेश भी है, उत्तर प्रदेश भी है, बिहार भी है, असम भी है और वेस्ट बंगाल भी है और झारखंड भी है। डिस्ट्रिक्ट के अंदर बहुत सारे ऐसे साइबर हब बनाए गए हैं जहाँ पे कॉल देखने में तो लगता है कि यहाँ पे कॉल सेंटर वाली सारी चीज़ें चल रही हैं, पर यहाँ के जो पर्सन हैं वो क्या करते हैं कि एक दूसरे को यहाँ के जो नागरिक हैं उन्हीं को कॉल करते हैं और उनसे पैसे ऐंठने की बात करते हैं, ताकि उन्हें वो फुसला करके धमका करके जैसे भी उनसे पैसा निकाला जा सकता है वो सारी चीज़ें करते हैं। तो और हम आपको बता देते हैं कि और एक जानकारी और बता देते हैं कि अगर आपके साथ कभी भी ऐसा कुछ होता है तो आप प्लीज़ ऐसा करके अपनी जानकारी दूसरों के साथ शेयर ना करें, और ना ही कोई ऐसा आपको कुछ मतलब धमकाता भी है तो आप उसको धमकाने दीजिए, आप उसका फ़ोन कट कर दीजिए, लेकिन आप उसकी बातों में ना करके उसको अपनी सारी जानकारी ना दें। तो ये सारी चीज़ें आपको हम बता देते हैं। तो अगर आपके बारे में ये सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी कि क्या चल रहा है, आखिर क्या है, जो 5000 इंडियन लोग जो कंबोडिया में फंसे हैं, तो इनको जो है ना खाना दिया जाता है ना पानी दिया जाता है, इनको जो है ओवर टाइम वर्क करवाया जाता है। और जो यहाँ के इंडियन के लोग हैं उनसे कहा जाता है, भारत के लोगों उनके जो भारत के लोग वहाँ पे हैं उनसे कहा जाता है कि आप अपने देश के लोगों को इस scam में फंसाइए और उनसे पैसे निकालिए। तो यही सारी चीज़ें हैं निकल के आ रही हैं इस खबर में। और क्या करते हैं, उन लोगों को टारगेट दिया जाता है कि आपको इतने इंडियन लोगों को जो है बेवकूफ़ बना करके आपको उनसे पैसा लेना है।
तो यही सारी चीज़ें हैं। फिर उसके बाद क्या करते हैं कि तो देख सकते हैं कि आप कहीं भी आपको जो है ज़्यादातर अगर हम बात करते हैं तो सबसे ज़्यादा जो है ये सारी चीज़ें जो एक्टिविटीज़ होती है ये साउदर्न जो है इंडिया के अंदर ज़्यादा देखने को मिल रही हैं। यहाँ के ही लोगों को ज़्यादातर अगर बात करें तो यहाँ कंबोडिया ले जाया गया था और वहाँ पे नौकरी देने की बात कही जा रही थी। तो वही सारे लोग जो हैं और ये ज़्यादातर scam जो हैं यहीं साउदर्न इंडिया के लोगों के द्वारा ही किए जा रहे हैं। लगभग यहीं के जो यहाँ का जो क्षेत्र है यहीं से लगभग 500 करोड़ रुपए का लगभग छः महीने के अंदर इन्होंने जो है scam किया है और यही सारी चीज़ें जो हैं यही खबर जो है आज निकल के आ रही थी। ऐसा करता हूँ आपको इस वीडियो में अच्छी जानकारी मिली होगी और जैसा कि हमने बताया है आप इससे बिल्कुल ही सावधान रहेंगे। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।